अस्सलाम वालेकुम। आज हम 1954 की पांचवी फिल्म का रिव्यू आपके सामने पेश करेंगे। ये फिल्म 6 अगस्त 1954 जुमा के दिन फिल्म बीनों के सामने पेश की गई और इस फिल्म का नाम था Parwaaz. ये फिल्म AM films ने फिल्म बीनों के लिए तैयार की। इस फिल्म के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर इशफाक मलिक थे, जबकि इसको अहमद सईद ने तहरीर किया। इस फिल्म की अक्सबंदी रियाज अहमद ने की। उर्दू ज़ुबान की यह फिल्म लाहौर में शूट की गई। इस फिल्म के अदाकारों में सबीहा खानम, यूसुफ खान, आशा भोसले, नज़र, शरारा, मजीद, माया देवी और GN Bhatt शामिल थे। अदाकार यूसुफ खान की यह पहली फिल्म थी जिससे उन्होंने अपने फिल्मी सफ़र का आगाज़ किया। 52 साल तक पाकिस्तानी फिल्मों में लाजवाल किरदार अदा करने वाले यूसुफ खान इंडियन पंजाब के शहर फिरोजपुर में 1 अगस्त 1931 को पैदा हुए और 20 सितंबर 2009 को लाहौर में वफात पाई। इस फिल्म के गानों की शायरी तनवीर नकवी और अहमद राही ने की, जबकि इसका म्यूजिक रफ़ीक गजनवी ने मुरत्तिब किया। इसके गुलकारों में मुनव्वर सुल्ताना, कौसर परवीन और फजल हुसैन के नाम शामिल हैं। इस फिल्म में 8 गाने शामिल किए गए, जिनमें कौसर परवीन का गाना दिल तोड़ गया सब कुछ मुझको देने वाला,
दिल टूट गया, सब कुछ मुझको देने वाला, सब कुछ मेरा लूट हाय दिल टूट गया।
फजल हुसैन का गीत एक नई जिंदगी एक नई दास्तां। मुनव्वर सुल्ताना का गीत मेरे प्यार की पहली रात है, मुझे पूछना क्या बात है। इसके अलावा दो गीत जिनके गुलूकारों के नाम मालूम नहीं हो सके, उनमें दिल दे के दगा नहीं देना सोच लेना, मेरी मोहब्बत दुश्मन आजमाने आएंगे, नहीं घूर घूर तक दिल करे धक धक। मुनव्वर सुल्ताना का गीत पहली झड़ी है बरसात की, भीग गई रात मुलाकात की। कौसर परवीन प्यार भरे दिल दो प्यार भरे दिल खत्म हुए। इस फिल्म में कौसर परवीन ने दो, मुनव्वर सुल्ताना ने दो, जबकि फजल हुसैन ने एक सोलो गीत गाया, जबकि तीन गीत किसने गाए ये मालूम ना हो सका। यह फिल्म 6 अगस्त 1954 जुमा को लाहौर और कराची के पैराडाइज सिनेमा में रिलीज की गई और सिर्फ 3 हफ्ता चलने के बाद फिल्म बीनों ने इसे मुस्तरद कर दिया और यह फिल्म माजी का हिस्सा बन गई। तो नाजरीन, ये था फिल्म Parvaaz का एक तफसीली इंटरव्यू। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारा आने वाला हर नया वीडियो आप तक पहले पहुंचे। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए जो हमारे चैनल के लिए बेहतरी का बायस है। इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हमारी ये मालूमात आपके ज़रिए दूसरों तक भी पहुंचे। गुलफाम को इजाज़त दीजिए, अपनी दुआओं में मुझे हमेशा याद रखिएगा। अगले वीडियो में एक नई फिल्म के रिव्यू के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।